हेलो दोस्तों, नमस्कार। फ्री Stock Market Classes इस चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन को भी हिट करके ऑल भी जरूर सेलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले यस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, मतलब share market में अगर देखा गया दोस्तों, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा मतलब क्यूरियोसिटी किस चीज़ की होती है कि हाँ, कि हमें पहले ही कैसे पता चले कि कौन से मतलब कंपनी में क्या होने वाला है करके, क्या स्टॉक भाग सकता है या फिर क्या ये स्टॉक गिर सकता है, पहले ही कैसे पता चले, ठीक है, कोई तो आके हमें यहाँ पे बता दे। तो उससे रिलेटेड कुछ tricks अवेलेबल होती है दोस्तों बाज़ार में। एंड मैं यहाँ पे कोई मैजिक की बात नहीं कर रहा हूँ कि आपको कोई मैजिक की छड़ी घुमाओगे और आपको एक दिन पहले ही मैसेज आ जाएगा कि ऐसा ऐसा होने वाला है, स्टॉक भागेगा या फिर गिरेगा, नहीं। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ लॉजिक की बात करूँगा एंड बहुत कुछ मेहनत की भी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे करनी पड़ेगी, ठीक है। मैं अगेन यहाँ पे बोल चुका हूँ कि अगर आपको प्रैक्टिकल चीज़ें अगर जाननी है, देखनी है बाज़ार से रिलेटेड, तो आप इस चैनल को देख सकते हो। अगर आपको लगता है कि कोई तो शॉर्टकट बताएंगे, जड़ी बूटी बताएंगे, ठीक है, कोई तो ऐसा सीक्रेट वेबसाइट रहेगा वहाँ से कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो ये सब कुछ ख्याली पुलाव वाली बात है, ऐसा कुछ भी होने वाला है नहीं। बट येस, कुछ लॉजिक मैं आपके सामने यहाँ पे ज़रूर पेश करूँगा एंड उसी लॉजिक को पकड़कर अगर आप चाहो तो डिटेल में एनालिसिस कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे ट्रेडर भी है, ठीक है, हम तो वैसे ट्रेडिंग तो करते हैं नहीं, इन्वेस्टर ही हम लोग, बट फिर भी जो ट्रेडर यहाँ पे रहते हैं, ऐसे बहुत सारे ट्रेडर हैं जो कि इन टेक्निक्स का भी स्पेसिफिकली इस्तेमाल भी करते हैं। सो कौन सी वो टेक्निक है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे डिटेल में ज़रूर बताऊंगा। सो ये वीडियो की अगर मैं बात करूँ तो दो पार्ट्स हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। दो पार्ट मतलब इसी वीडियो में दोनों पार्ट्स कवर होने वाले हैं। सेकंड वाला जो पार्ट है वो ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन बहुत बार कर चुका हूँ, बट कोई बात नहीं, एक मिनट के अंदर अंदर उसको भी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर ही दूंगा। सो अभी हम बात करेंगे पार्ट वन की, मतलब पहला वाला पॉइंट। तो पहला वाला पॉइंट मतलब क्या दोस्तों, जो लॉजिक मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, देखिए अलग-अलग टाइप की कंपनियाँ आपको हमारे शेयर बाज़ार में देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों आपको ये भी पता है कि अगर कोई कंपनी है, मान लीजिए एक्स वाई जेड लिमिटेड करके, ठीक है, अभी ये कौन सी कंपनी, ये एक्चुअल में विदेशी कंपनी है। अभी आपको भी पता है बहुत सारे ऐसे विदेशी कंपनी है जो हमारे शेयर बाज़ार में एन एस ई के ऊपर, बी एस ई के ऊपर लिस्टेड है करके, ठीक है। सो बताने का मकसद क्या है कि मान लीजिए अगर यू एस ए पकड़ लेते हैं, ठीक है, वहाँ पे कोई एक्स कंपनी है एंड वही कंपनी हमारे इंडिया की भी अगर हम लोग बात करें, वो कंपनी यहाँ पे भी है, तो डेफिनेटली दोस्तों अमेरिका में अगर कुछ यहाँ पे होगा, सिर्फ अमेरिका नहीं, लंदन में भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, स्विट्ज़रलैंड में भी देखने को मिल जाएंगे, ऐसे बहुत सारी कंपनी हैं जो कि इंडिया में लिस्टेड है। तो वहाँ वहाँ पे जब भी जो जो चीज़ें होंगी उन कंपनी से रिलेटेड, उसका इम्पैक्ट आपको हमारे भारत की कंपनीज़ के ऊपर भी देखने को मिल जाता है। कभी कंपनी के कमेंट्रीज आती है, कभी कंपनी का ग्लोबल लेवल का रिकॉर्ड सामने आ जाता है, ठीक है, कभी कंपनी का स्पेसिफिकली ये बयान आ जाता है कि उनका इंडिया का यूनिट कैसा परफॉर्मेंस देगा एंड उसी से रिलेटेड पहले अनुमान हम लोगों को मिल जाता है कि ये कंपनी का शेयर कहाँ पे जा सकता है करके। तो अभी हम क्या करेंगे, कुछ एग्जाम्पल मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे पेश करने वाला हूँ, इससे आप लोगों को थोड़ा और बेटर क्लैरिटी मिलेगा, ठीक है।
तो चलिए अभी कुछ एग्जांपल ले लेते हैं। जो भी स्टॉक्स है दोस्तों ये स्टडी पर्पस के लिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं। अभी नेस्ले इंडिया, हमारे बाजार में नेस्ले कितने पे नजर आ रहा है आपको? चौबीस हज़ार पे, कोई बात नहीं। अभी आपको पता है स्टॉक स्प्लिट यहाँ पे होने वाला है, तो ये स्टॉक आपको कुछ ही दिनों का मेहमान है, उसके बाद यह शायद से आपको दो से ढाई हज़ार के बीच में देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। एनीवेज, तो नेस्ले इंडिया की अगर हम लोग बात करें, क्या ये इंडियन कंपनी है? तो बिल्कुल भी नहीं। हाँ, तो इसी से जुड़ी हुई जो मेजर कंपनी आपको विदेश में देखने को मिल जाएगी, अलग-अलग बाज़ारों में देखने को मिल जाएगी, स्विट्जरलैंड के बाज़ार में देखने को मिल जाएगी। एंड ये आप देख सकते हो वहाँ पे हम लोग को ये ट्रेड होते हुए देखने को मिल जाता है। सो वहाँ पे अगर कोई इंपॉर्टेंट खबर निकल कर आती है तो उसका इम्पैक्ट बहुत बार हमारे नेस्ले इंडिया के ऊपर भी हम लोग को देखने को कभी-कभी मिल जाता है। तो ये पॉइंट हम लोगों को सीखने को यहाँ पे देखने को मिल जाता है। हाँ, एग्जैक्टली नहीं है कि सेम टू सेम यहाँ पे मैच करे करके, क्योंकि हमारे इंडियन यूनिट से रिलेटेड उनका कोई ना कोई बयान यहाँ पे होना चाहिए। अभी कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कि सीमेंस लिमिटेड। अभी हाल ही में मैंने इससे रिलेटेड वीडियो कवर किया था, तभी ये टॉपिक किसी ने पूछा, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो इसी सैटरडे के दिन इसी टॉपिक को पकड़ लेते हैं। सीमेंस लिमिटेड से रिलेटेड यहाँ पे हम लोग को कैसे पता चला कि पहले यहाँ पे कमजोरी आ सकती है, क्योंकि इसकी जो हेड कंपनीज हम लोग को देखने को मिल जाती है, ठीक है, जो विदेश में है यहाँ पे, तो वहाँ से ही हम लोग को पता चल गया कि इनके अलग-अलग जो यूनिट्स है, सब्सिडरीज है, सीमेंस एनर्जी की भी अगर हम लोग बात करें वहाँ पे दिक्कत देखने को मिल रही है, तो ये बाकी कंपनीज को भी दिक्कत यहाँ पे देगी। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिले। मतलब कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया कि आप हमारे इधर जो भी कोई कंपनी है उसका अगर विदेश में कोई हम लोगों को हेड कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाता है, होल्डिंग कंपनी देखने को मिल जाता है, तो उसके ऊपर फोकस रखो। वहाँ से आप लोगों को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पहले ही यहाँ पे पता चल जाती है, एक अनुमान पता चल जाता है, एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं। जैसे कि अभी कोलपाल की बात करें, कोलगेट की बात करें, ये तो हमारे इंडिया की कोलगेट है, ठीक है, यही कोलगेट अगर हम लोग बात करें तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भी आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो उसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो, वहाँ से भी हम लोग को बहुत बार अलग-अलग खबरें यहाँ पे ड्राइव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अभी ऐसी लिस्ट निकाली जाए ना दोस्तों तो बहुत सारे कंपनीज आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि ABB India. So ABB India हमारे इधर तो काम करती है, विदेश में बहुत सारी जगह पे काम करती है। आप देख सकते हैं स्विट्जरलैंड में भी आप लोगों को ये देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो वहाँ से भी हम लोग को कुछ खबरें अभी हाल ही में ही देखने को मिली थी कि हमारा जो ग्लोबल लेवल पे जो इनका कारोबार है एबीबी का, वो हम लोग को स्लो डाउन में जाते हुए देखने को मिला। और जैसे ये खबर आ गई, हमारे एबीबी इंडिया का जो परफॉर्मेंस है वो कुछ हद तक हम लोग को इंपैक्ट होते हुए देखने को मिला था। अगर मैं एक महीने का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, ये देखिए ये गिरा था, देखिए कैसे, तो ये क्यों गिरा था, क्योंकि जो इनकी हेड कंपनी है उन्होंने ये बोल दिया कि हमारा ग्लोबल लेवल पे जो परफॉर्मेंस है, जो ग्रोथ है, वो यहाँ पे स्लो हो जाएगी। अभी ग्लोबल लेवल की बात किए तो इसमें हमारा इंडिया भी आ गया, भारत भी आ गया, तो इसीलिए एबीबी इंडिया में भी वो थोड़ी बहुत हम लोग को गिरावट देखने को मिली थी। तो इससे हम लोग को एक अनुमान मिल जाता है। जैसे मैंने कहा ये कोई मैजिक नहीं है, इसको आप जितना स्टडी करोगे, जैसे मैंने शुरुआत में कहा कुछ ट्रेडर आपको ऐसे भी मिलेंगे स्पेसिफिकली ऐसी कंपनीज के साथ डील करते हैं जो विदेश में है, एंड वहाँ से उनको पहले इन्फॉर्मेशन अगर थोड़ा बहुत अनुमान मिल जाता है, अंदाज़ा मिल जाता है, उसको वो इतना प्रैक्टिस करती है कि यहाँ पे जो उनका प्रोबेबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेट हो जाती है।
सो आप भी चाहो तो इस चीज़ को एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो, टाइम लगेगा इन चीज़ों को समझने के लिए। Then Vodafone Idea, Vodafone Idea भी जैसे मैंने कहा था कि इस कंपनी की हालत खराब होने वाली, क्यों? क्योंकि इसकी जो हेड कंपनी है वोडाफोन ग्रुप की बात करें, लंदन में देखने को मिल जाती है, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा भाई हम तो वोडाफोन आइडिया में पैसा लगाएंगे ही नहीं, और जैसे ही खबर सामने आई थी फिर स्टॉक की जो एक उम्मीद थी वो टूट कर वो नीचे आ गई थी करके। तो ये पहले से हम लोग को अंदाज़ा यहाँ पे आ चुका था। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो विदेशी जो कंपनीज या जो है एंड वो हमारे बाज़ार में भी लिस्टेड है, तो विदेशी कंपनीज़ की ओर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। वहाँ पे क्या खबरें निकल कर आती हैं, ग्लोबल लेवल की क्या कमेंट्री आती है, क्या इंडियन यूनिट से रिलेटेड उनका स्पेसिफिकली कोई कमेंट्री आ जाती है, तो इसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात करें, ये हमारे बाज़ार में वैसे ही इसका जो हेड है यूनिलीवर, ठीक है, एंड आप सभी लोगों को पता ही है जो ये टॉप लेवल की जो कंपनी आती है, होल्डिंग कंपनी है, अल्टीमेट होल्डिंग कंपनी है, तो इनको पेमेंट भी करना पड़ता है, आप सभी लोगों को पता ही है। तो ये वाली भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। Then अगर हम लोग बात करेंगे वी बी एल, वरुण बेवरेजेस, अभी वरुण बेवरेजेस काम क्या करता है, यस ये पेप्सिको का बॉटलर है। तो बीच में हम लोगों ने देखा भी था पेप्सिको अमेरिकन बाजार में आपको देखने को मिल जाएगी। इन्होंने एक अनाउंसमेंट किया था कि आने वाले कई सालों तक हमारी ग्रोथ ज़बरदस्त बढ़ने वाली है, नेक्स्ट आने वाले समय में हम इतना इतना ग्रो करने वाले हैं और हमारे सेल्स और भी बढ़ने वाले। जैसे खबर आ गई वी बी एल स्टॉक भाग गया, ठीक है, क्यों? क्योंकि पेप्सी को जितना ज़्यादा बिजनेस करेगा वी बी एल को भी उतना ही ज़्यादा बिजनेस मिलेगा। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो अगर आपको पहले ही ट्रैक करना है तो इन कंपनीज़ को आपने ट्रैक करना शुरू यहाँ पे कर देना चाहिए, और ऐसे बहुत सारी कंपनियाँ आप लोगों को हमारे बाज़ार में देखने को मिल जाएंगी। चलो कुछ और एक दो एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कि अबॉट इंडिया फार्मा सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, ठीक है। तो अबॉट लेबोरेटरीज आपको ये अमेरिकन बाजार में भी देखने को मिलेगा, नाइन्टी फाइव डॉलर पे चल रहा है, तो इसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। फाइजर जैसी कंपनी हमारे बाजार में है, उसकी पेरेंट कंपनी आपको अमेरिका में देखने को मिलेगा। Then three M India की अगर हम लोग बात करें, हमारे बाजार में वैसे ही थ्री एम इंडिया आपको न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में देखने को मिलेगा। तो वहाँ के जो कंपनीज है उनके ऊपर आप जितना फोकस करोगे तो आपको एक अनुमान मिलेगा कि हमारे कंपनीज में क्या-क्या उसका डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली इंपैक्ट यहाँ पे हो सकता है करके, क्योंकि मैक्सिमम कंपनी के प्रमोटर हम लोग को यही देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये सबसे मेन की पॉइंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और ऐसी लिस्ट निकाली जाए जैसे मैंने कहा दोस्तों, तो बहुत सारे कंपनीज आ जाएंगे। चलो अभी कुछ कंपनीज मैंने कवर नहीं किए हैं, जो कि मैंने आप लोगों को बताया ना कि वो विदेशी कंपनीज है बट हमारे इंडियन मार्केट में अवेलेबल है और उसका स्टॉक विदेश में भी है। तो चलिए ऐसे कौन और कौन कौन से एग्जाम्पल है आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने छोड़ी, जैसे कि किमंस इंडिया की बात करें, हमारे इधर भी है, विदेश में भी है, ठीक है। Then Sumitomo की अगर हम लोग बात करें, सुमितोमो केमिकल हमारे इधर भी है, विदेश में भी है। तो ऐसे कंपनीज को आप चाहो तो क्या कर सकते हो, ऐसा साइमल्टेनियसली थोड़ा बहुत स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, तो इससे आपको एक पैटर्न का अनुमान निकल कर आ जाता है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हम लोग को देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों पार्ट नंबर टू तो ऑलरेडी मैंने बहुत बार कवर किया है, कौन सा, कि जो अभी हम लोग यहाँ पे देख रहे थे कि मतलब जो विदेशी कंपनियां हैं, जो हमारे बाज़ार में है। तो वैसे हमारे बाज़ार की कंपनियां जो विदेश में है, लिस्टेड है, तो वो वहाँ पे भी हम लोग को हलचलें देखने को मिल जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एडीआर के नाम से जानते हैं। खास करके अमेरिका में रहेंगे तो एडीआर, ठीक है, और अलग-अलग मार्केट में रहेंगे तो वो भी चल जाएगा। बट अगर देखा गया तो एडीआर तो आप सभी लोगों को पता ही है, जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई थी। यस, इन्फोसिस का एडीआर है, आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर है, विप्रो का एडीआर है, एचडीएफसी बैंक का एडीआर है, डॉक्टर रेड्डीज़ का एडीआर है। ये कौन सी कंपनी है? ये हमारे भारत देश की कंपनी है, बट ये अमेरिका में लिस्टेड है। एंड इसी चीज़ के चलते वहाँ से भी हम लोग को कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है कि स्टॉक कैसा चलता है करके। बहुत बार हम लोगों ने रिजल्ट के बाद भी इन कंपनीज को बहुत बार यहाँ पे चेक किया है कि रिजल्ट के बाद इन्फोसिस कैसा भागा है कि गिरा है करके, इससे हमें पता चल जाता है कि नेक्स्ट दिन क्या होने वाला है करके। तो ये वाला पार्ट तो मैं बहुत बार कवर कर चुका हूँ, हमारा जो दूसरा चैनल है smkc, उसके ऊपर तो कवर यहाँ पे हो चुका है। सो इन दो पार्ट्स को आप अच्छी तरीके से स्टडी करोगे तो आपको एक अनुमान वाला, मतलब बोलते हैं ना, एक फैक्टर यहाँ पे आ जाता है। जैसे मैंने शुरुआत में ही बताया कि भाई ये मेहनत वाला काम है, ठीक है, एकदम ऐसा सिंपल नहीं बोलते ना, ऐसा चुटकी बजाते हुए आ जाता है ना, ऐसा नहीं है। बहुत कुछ पैटर्न आप लोगों को समझने के लिए टाइम लगेगा, ठीक है। एंड उसके बाद आपको समझ में आता है कि अच्छा ये ऐसा हो रहा है तो ऐसा हो रहा है, उन कंपनीज के नंबर कब आ रहे हैं, अच्छा इन कंपनीज की कमेंट्री कब है, अच्छा ये ग्लोबल लेवल पे बातें कब करने वाले, अच्छा, तो उस हिसाब से हम लोग को वो स्टॉक्स में क्या देखने को मिल जाता है, मोमेंटम देखने को मिल जाता है। तो ये वाले कुछ पॉइंट्स होते हैं दोस्तों जो कि आप लोगों को बताते हैं कि शेयर में पहले ही क्या हो सकता है, इससे रिलेटेड आप परफेक्ट वर्ड बोल सकते हो, एक हिंट मिलती है। यस, हिंट मिलता है, ये कोई गारंटी वाली बात नहीं है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया हिंट मिलती है। आप जितना यहाँ पे इन चीज़ों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करते रहोगे, जितना इन चीज़ों को जानने की कोशिश करोगे, स्टडी करते रहोगे, उतना ही आप लोगों की प्रोबेबिलिटी एक्यूरेसी शार्प शार्प होती चली जाएगी, ठीक है। तो ये अगर आप ट्राई करके देखोगे, बहुत सारे ऐसे कंपनीज आपको मिलेंगे, तो इससे आपको एक अनुमान देखने को यहाँ पे मिल जाएगा कि कैसे इन चीज़ों में हम लोग को डेवलपमेंट देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।